नमस्कार सभी को DS Homeopathy चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। और नए वीडियो के साथ आज मैं फिर आप सब लोगों के समक्ष हाजिर हूँ। और आज का जो नया topic है पाइल्स फिशर एंड फिस्टुला। आज के समय में ये एक गंभीर बीमारी बन करके निकली है, जिसके कारण तो ढेर सारे हो सकते हैं, लेकिन उसमें मुख्य दो कारण मिलेंगे। पहले हम जान लें कि पाइल्स होता क्या है। पाइल्स को हम हेमरॉइड भी बोलते हैं। इसमें एक छोटी सी बात को अच्छे से समझिएगा, जो रेक्टम वेन्स होती हैं, जहां से स्टूल पास होता है, वो स्टूल जहां से पास होता है, यानी कि एनस का जो पार्ट होता है, एनस से पहले हमारा रेक्टम का पोर्शन होता है, उस रेक्टम में कुछ वेन्स होती हैं। वो वेन्स में क्या होता है, एक वहां पर एक इन्फ्लामेशन क्रिएट होता है ड्यू टू कॉन्स्टिपेशन या ड्यू टू गैस्ट्राइटिस। अगर स्टूल वहां से हार्ड होगा तो रबिंग करके वहां से स्टूल पास होगा, उस कंडीशन में क्या होगा, जो रेक्टम वेन्स होंगी उनको डैमेज करते हुए निकलेगा। तो ये एक मेरा एग्जाम्पल था, लेकिन अगर हम कॉज की अगर बात करते हैं तो उसका मेन कारण है क्रोनिक कॉन्स्टिपेशन, पुराना कब्जियत जिसको बोलते हैं। ये हमारी प्रॉब्लम जीआई ट्रैक्ट से रिलेटेड है, जहां पर उसको हार्ड स्टूल भी हो सकता है, सॉफ्ट स्टूल भी हो सकता है, गैस्ट्रिक कंप्लेंट्स भी हो सकती हैं। अगर ये प्रॉब्लम्स लॉन्ग ड्यूरेशन तक अगर रहेंगी तो नो डाउट वो हमारा एक पाइल्स का रूप एक ले सकता है। और ये एक ऐसी गंभीर बीमारी निकल करके आई है, लोग बताना नहीं चाहते कि ये बीमारी है हमारे, क्यों? वो ये फील करते अगर मेरी बीमारी अगर पता लग जाएगी लोग मेरे बारे में क्या सोचेंगे। हाँ दोस्तों, एक चीज़ और बताना चाहेंगे, पाइल्स को हम हिंदी में बवासीर भी बोलते हैं, ठीक है, बांग्ला में अर्श बोलते हैं। तो ये आप ध्यान रखिएगा कि ये जो बेसिक चीज़ है ये हमें पहले जानकारी होनी चाहिए।
पाइल्स जब और थोड़े दिन बाद सेकेंड स्टेज में जाता है तो उसका एक फिशर का रूप एक ले लेता है। इसमें रेक्टम वेन्स इन्फ्लेम होती हैं, जब रैप्चर होने लगता है तो वहाँ पर फिशर की कंडीशन में जा सकता है। फिर अगर वहाँ पर अल्सरेशन अगर फॉर्म ले लेता है, वहाँ पर इन्फेक्शन अगर डिजीज होता है, दैट इज फिस्टुला। कभी-कभी थर्ड स्टेज में कैंसर स्टेज में भी चला जाता है। तो इसलिए इसको बहुत गंभीरता से इस बीमारी को हमें लेना चाहिए और उस पर ध्यान देना चाहिए। तो पहला कॉज जो हमने बताया क्रोनिक कॉन्स्टिपेशन, तो पेशेंट जिसको भी ये दिक्कत है तो उसको हमें ध्यान में रखना पड़ेगा। पहले हमें अपने कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम को ठीक करना होगा, उसके अकॉर्डिंग हमें डाइट लेनी होगी, सीजनल फ्रूट्स लेने होंगे, सलाद लेने होंगे, फाइबर का पार्ट हमें ज़्यादा से ज़्यादा इंटैक्ट करना होगा, वाटर को हम बैलेंस रखेंगे, मैक्सिमम हम पानी पिएंगे, फास्ट फूड जंक फूड से हमको बचना होगा। आज के समय में इतना स्पाइसी फूड, जंक फूड में pizza, burger, chowmein, Maggi, like that something, ये ढेर सारी आज के समय में मार्केट में खूब मिल रहा है, लोग ले रहे हैं। और फिर हम नेक्स्ट स्टेज में पहुंच जाते हैं, फिर एक कॉन्स्टिपेशन का प्रॉब्लम यहाँ पर क्रिएट होता है। देन नेक्स्ट है sedentary life style. Sedentary life style में आज के समय में एक प्रॉब्लम निकल करके आई है। टाइम से कोई खाना नहीं खाता है, लेट नाइट खाता है। लोग व्हाट्सएप फेसबुक में लगे रहते हैं 10 बजे, 11 बजे, 12 बजे, इतनी देर तक। जो नाइट में काम करने वाले हैं उनके लिए सबसे ज्यादा प्रॉब्लम होती है, उनका खान पान ठीक से नहीं हो पाता है, कब क्या खाना चाहिए वो भी नहीं खाते। अरे भाई, भोजन को डाइजेस्ट होने के लिए भी तो कुछ टाइम हमको देना पड़ेगा, एट टू टेन आवर्स। तो हमें अपनी ये लाइफ स्टाइल को हमें ठीक करना पड़ेगा। अगर नहीं ठीक होगा तो फिर प्रॉब्लम्स क्रिएट होगी जिसको हमें कंट्रोल करना मुश्किल हो जाएगा। तो प्लीज़ अपनी जो बैड लाइफ स्टाइल है उसमें एक्सरसाइज भी इंक्लूडेड है, डाइट भी इंक्लूडेड है, और फाइबर वाली जितनी भी चीज़ें आप उनको खाइए, वाटर को बैलेंस में रखिए, तब हम देखेंगे कि अच्छा एक रिस्पॉन्स मिलेगा। और सेकेंड या थर्ड स्टेज में जाने से पहले फर्स्ट स्टेज में ही हम इस डिजीज़ को क्योर कर लेंगे। तो आई थिंक समझ में आ गया होगा कि पाइल्स फिशर फिस्टुला क्या है, उसका बेसिक रीजन कॉज क्या है। नेक्स्ट हम आते हैं, अब इनमें थोड़ा डिफरेंस आप समझिएगा। पाइल्स अगर हम पहला अगर पार्ट लेते हैं दैट इज ब्लडी स्टूल। जब वहां पर खून वाला जब स्टूल आता है तो लोग फर्स्ट टाइम आता है तो लोग डर जाते हैं। Burning sensation around the anal opening, जहां हमारा एनस वाला जो पार्ट है, एनल जो ओपनिंग पार्ट है, वहां पर हमारा एक बर्निंग सेंसेशन निकल करके आता है। लम्स अराउंड द एनस, कुछ गांठें जैसी निकल करके आती हैं एनस के आसपास। एब्डोमिनल पेन, एब्डोमिनल उनको पेन भी होता है। तो अगर हम फर्स्ट ग्रेड की अगर हम बात करें, ये देखिए रेक्टम वेंस, रेक्टम वेंस जब इनिशियली ग्रेड जब वन होता है और ये जब क्रोनिक, मेन हमने बताया था कि मेन दो कॉज मेन निकले हैं, बाकी तो और भी कॉज हो सकते हैं। पहला जो मैंने कॉज आपको बताया था क्रोनिक कॉन्स्टिपेशन, और दूसरा हमने बताया था लाइफ स्टाइल, बैड लाइफ स्टाइल, उसकी वजह से ये ग्रेड वन हेमरॉइड हमारा स्टार्ट हुआ। तो जब क्रोनिक कॉन्स्टिपेशन की कंडीशन में स्टूल वहां से रबिंग होके निकलेगा तो वहां पर क्या होगा, रेक्टम वेंस को धीरे धीरे डैमेज करेगा, उनमें एक इन्फ्लामेशन क्रिएट होगा, उसमें स्वेलिंग होगा, ओवरग्रोथ होगा। ये हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट है। वही अगर सेकंड स्टेज में अगर जाएंगे तो धीरे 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 और वो उसका एनलार्जमेंट और भी बढ़ जाएगा, साइज और धीरे धीरे बढ़ जाएगा। फिर हम आते हैं ग्रेड थ्री में, ग्रेड थ्री में उसका और भी साइज बढ़ेगा और इसके साथ साथ फिर हम ग्रेड फोर में पहुंच जाएंगे, दैट इज इसको हेमरॉइडिंग बोलते हैं, उसका साइज और भी ज्यादा बड़ा हो जाएगा। तब जब वहां से स्टूल पास होगा इन रेक्टम वेंस को रैप्चर कर सकता, फट सकता, वहां से फिर ब्लीडिंग हो सकती है। जब रैप्चर्ड की जब कंडीशन में आ जाएगी तब ये फिशर की तरफ चला जाएगा, और जब उसमें इंफेक्शन आ जाएगा, अल्सरेशन आ जाएगा, तब हम फिस्टुला की तरफ जाते हैं। ठीक है, तो पाइल्स का एक एग्जांपल देकर के मैंने समझाया है कि उसमें ब्लड में स्टूल होगा, बर्निंग सेंसेशन होगा, lumps around the anus and abdominal pain होगा। नेक्स्ट, ये जो मैं आपको बताना चाह रहा था, जो अभी तक मैं समझा रहा था कि पाइल्स क्या है, फिशर क्या है, फिस्टुला क्या है। जब फर्स्ट स्टेज में रेक्टम वेंस का जब स्लाइटली वहां पर इन्फ्लामेशन होता है या स्वेलिंग आता है या डैमेज होता है या रेक्टम वेंस का एनलार्जमेंट होता है, दैट इज पाइल्स। उसी का जब साइज बढ़ते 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 रैप्चर की कंडीशन में अगर ये होके जाता है तब फिर वो फिशर की तरफ चला जाता है, और वही धीरे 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 वहां पर एक अल्सरेशन होने लगता है, पस फॉर्मेशन होता है, इन्फेक्शन होता है, तब हम फिस्टुला की तरफ चले जाते हैं और यही फिस्टुला आगे जा करके एक कैंसर फॉर्म में भी कन्वर्ट हो सकता है।
ये डिजीज जब भी डायग्नोसिस हो जाए सबसे पहले अपनी डाइट को मेंटेन करिए। हमें क्या खाना है क्या नहीं खाना है सबसे पहले। आज के समय में जो बैड लाइफ स्टाइल है वही सबसे बड़ा प्रॉब्लम है। डाइट कोई प्रॉपर मेंटेन ही नहीं कर रहा है। मिल्क टी पीते रहते पीते रहते पीते रहते हैं, एडिक्शन जम के करते रहते हैं, स्पाइसी फूड खाते रहते हैं, तो प्रॉब्लम तो क्रिएट होगी होगी, वही कॉन्स्टिपेशन का प्रॉब्लम आ जाएगा। तो हमारा डाइट इज सबसे इंपॉर्टेंट रूट कॉज, ये ध्यान रखिएगा। पाइल्स है काफी हद तक क्योर हो जाता है, फिशर भी क्योर हो जाता है, फिस्टुला को फिर थोड़ा इसमें टाइम लगता है। प्रॉपर अगर ट्रीटमेंट होगा तो क्योर हो जाएगा, अगर प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं मिला तो हो सकता है आपका ये सर्जिकल केस भी बन जाए, हो सकता है ऑपरेशन ऑपरेट कराना पड़े। और अगर ये ऐसी सिचुएशन मिलती है तो ठीक है, लास्ट स्टेज में हमारा ऑपरेट करना ही बचता है। अगर हमें प्रॉपर अगर पहले डायग्नोसिस हो जाती है तो कुछ मेडिसिन से, कुछ डाइट से, कुछ इन सब चीज़ों से, आ, कुछ जो डेली हमारा ये रूटीन एक्सरसाइज वगैरह से, खान पान से अगर ठीक कर सकते हैं वेल एंड गुड। नहीं होता है तो then we should go homeopathic medicine and biochemic medicine. पहली है सबसे फेमस मेडिसिन है, that is Aesculus hip, potency 30, haemorrhoid like bunch of the grapes. जैसे ग्रेप्स का बंच होता है उस टाइप के थोड़ा ओवर ग्रोथ निकल करके आएगी, वही रेक्टल वेन्स में कुछ इन्फ्लामेशन क्रिएट होगा जो कि हमें छोटा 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 एक, एक बंच, एक ग्रेप्स बंच की तरह वो निकल करके आ जाता है। एक भी हो सकता है, दो भी हो सकता है, वो फिर धीरे धीरे करके ग्रोथ होता जाता है। तब हम नॉर्मली इन जनरल अगर हमको मिलता है तो एस्कुलस हिप हम दे देंगे 30 पोटेंसी। 30 पोटेंसी अगर है तो 4 ड्रॉप करके दिन में 3 बार तक ले सकते हैं 1 वीक तक, और अगर 200 है दिन में 2 बार हम ले सकते हैं। इसके बाद क्योर हो जाएगा तो हमें लेने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट है नाइट्रिक एसिड। नाइट्रिक एसिड, ये दोस्तों एक चीज एक, एक, एक आप ध्यान रखिएगा, ये मत सोचिएगा जितना भी ये मेडिसिन दिया हुआ है हमें सभी को मेडिसिन खाना है, नहीं। जैसा आपके सिम्टम्स निकल करके आएगा वैसा ही वही हमको मेडिसिन लेनी है। जो हमारे स्टूडेंट हैं वो इसको समझ जाएंगे, जो स्टूडेंट नहीं है प्लीज उस मेडिसिन को गूगल में उस मेडिसिन का नाम लिख के लिख दीजिएगा मटेरिया मेडिका, और रेक्टम वाला पोर्शन में आप जा करके आप देखिएगा आपको बहुत सारी चीजें वहां पर आपको मिल जाएंगी। तो अगर 30 पोटेंसी है, 2 से 3 बूंद या 4 बूंद एक चौथाई कप पानी में दिन में 3 बार लेना है एक सप्ताह तक, और अगर 200 अगर पोटेंसी अगर लेना है तो दिन में 2 बार 4 बूंद करके 2 से 3 दिन लेना है। हाँ, कुछ कंडीशन ऐसी आती है कि 1 वीक से ज़्यादा भी लेना पड़ सकता है, तब आप दे सकते हो, ज़्यादा दिन तक भी दे सकते हैं, लेकिन अकॉर्डिंग टू सिचुएशन।
नेक्स्ट थर्ड इज मेडिसिन है कलकरिया फ्लोरिका। ये हमारी बायोकेमिंग में बहुत इंपॉर्टेंट मेडिसिन है और फेमस मेडिसिन है कलकरिया फ्लोर ट्वेल्व एक्स। लेकिन ट्वेल्व एक्स के कुछ बुक्स में भी मुझे मिला लिटरेचर में कि twelve X is more effective in respect of six X. इसमें क्या है, लॉस ऑफ इलास्टिसिटी, जो मैं बोल रहा था, जैसे एस्कुलस में क्या है, haemorrhoid like a bunch of the grapes, एक ग्रेप्स की तरह है, अंगूर के गुच्छे की तरह बहुत सारा उसमें ओवर ग्रोथ हो जाती है। अगर वो लॉस ऑफ इलास्टिसिटी है तो कलकरिया फ्लोरिका देंगे, उस, उसको कंट्रोल कर लेगा, उन गुच्छों को धीरे धीरे करके सुखा देगा। नेक्स्ट है रेटानिया थर्टी टू हंड्रेड। इसमें क्या होता है, एनस के आसपास में बहुत तेज दर्द होगा, ऐसा पेन होगा, अनबेरेबल कंडीशन में होगा और ऐसा लगेगा कि जैसे कोई चाकू से कोई चीज काटी जा रही है। More pain like cut off the knife. Next है प्योनिया थर्टी। हाँ, रेटानिया का मैं एक आपको एक अपना केस में बताना चाह रहा हूँ। एक बार की बात है, जब पेशेंट को बहुत, आ, ये हेमराइड का केस मेरे पास लेके आया, मैंने नॉर्मली मैंने एस्कुलस हिप दे दिया था, आ, क्योंकि जस्ट उसने इनिशियल मुझे बताया था कि ऐसा ऐसा है सर, मुझे पाइल्स का प्रॉब्लम हो गया है, छोटे छोटे दाने करके हैं, ठीक है। मैंने एस्कुलस हिप दे दिया और उसने बोला सर कभी कभी ब्लीडिंग हो जाती है, तो इमरजेंसी केस के लिए मैंने हेमामलीज मदर टिंचर दे दिया था। हमने कहा अगर ब्लड आता है तो आठ से दस ड्रॉप करके एक चौथाई कप पानी में एक एक घंटे में ले लीजिएगा, जब ब्लड बंद हो जाए तो उसके बाद में क्लोज कर दीजिएगा, ठीक है। बट वो पेशेंट को आराम नहीं मिला और वो मेरे पास आया, बोला सर बहुत पेन हो रहा है। हमने कहा ठीक है, एक मैं मेडिसिन आपको देता हूँ, ठीक है। मैंने रेटानिया थर्टी से स्टार्ट किया। हमने कहा ठीक है, दो से तीन बूंद करके दिन में तीन बार ले लीजिएगा, चार से पाँच दिन। हमने कहा इसके बाद मुझे बताइएगा, मुझे फ़ोन करिएगा। बोला ठीक है। पाँच दिन बाद उसने फ़ोन किया, बोला सर अभी प्रॉब्लम पूरा तो नहीं गया है, लेकिन फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट आराम मिल गया है। हमने कहा कोई बात नहीं, आप थ्री टू फोर डेज और ले लीजिए, तीन से चार बूंद करके दिन में तीन बार एक चौथाई कप पानी में। तीन से चार दिन उसने और लिया, देखा सर मेरा एट्टी टू नाइन्टी परसेंट प्रॉब्लम ठीक हो गया। हमने कहा एक काम करिए, दो से तीन दिन और ले लीजिए। देखा वो हंड्रेड परसेंट क्योर हो गया। नेक्स्ट है प्योनिया। प्योनिया अगर इन केस नाइट्रिक एसिड और कलकरिया फ्लोरिका एंड द रेटानिया उस कंडीशन में ये भी अगर फेल्योर होती है, अच्छे रिजल्ट्स अगर नहीं आते तो प्योनिया को भी हमें भूलना नहीं चाहिए। इसमें पेन भी है, इचिंग भी है, स्वेलिंग भी है, एट एनस है। ये में सिम्टम्स मिलेंगे कैसे? आप जब केस टेकिंग करेंगे प्रॉपर और पेशेंट से जब क्वेश्चनिंग करेंगे, वहां से ये सारे आपके सिम्टम्स निकल करके आएंगे। नेक्स्ट है म्यूरेटिक एसिड। कभी-कभी ये होता है कि हमारी aesculus, nitric acid, calcarea fluorica, ratanhia, इनमें से कोई भी मेडिसिन ने काम नहीं किया, तब हमें म्यूरेटिक एसिड को हमें भूलना नहीं चाहिए। इसमें पेन भी है, ब्लीडिंग भी है, व्हेन ऑल द फेल, जब ये सारी मेडिसिन फेलियर हो जाती है। दोस्तों ये ध्यान रखिएगा, ये सारी मेडिसिन किसी भी पेशेंट को नहीं लेना है, अपने सिम्टम्स के अकॉर्डिंग ही ये मेडिसिन हमको लेनी है। अगर नाइट्रिक एसिड का अगर सिम्टम्स है तो नाइट्रिक एसिड लेना है, एस्कुलस हिप का अगर लेना है तो एस्कुलस हिप ही लेना है। जिस मेडिसिन का जो सिम्टम्स मिलेगा वही मेडिसिन लेनी है, सभी मेडिसिन नहीं लेनी है, ये याद रखिएगा, ये गलती कभी मत करिएगा। नेक्स्ट है कल कोलिनसोनिया कैनाडेंसिस, इसमें alternate constipation and loose motion होगा। इसमें कभी पेशेंट को कॉन्स्टिपेशन भी हो सकता है, लूज मोशन भी हो सकता है, ये हमें ध्यान रखना पड़ेगा। अगर ये ऐसी स्टेज अगर आती है तब हम कोलिनसोनिया कैनाडेंसिस देंगे। नेक्स्ट हम आते हैं सल्फर 200। ये मेडिसिन इतनी इंपॉर्टेंट है, ये कई एल एंड की नोट्स के अंदर भी लिखा हुआ है, बोनिंग हशन में भी लिखा हुआ है, आ, मर्फी आ, की मटेरिया मेडिका वहाँ भी लिखा हुआ है, बोरिक की भी मटेरिया मेडिका में लिखा हुआ है। ये कई जगह जो फारिंगटन की भी मटेरिया मेडिका में लिखा हुआ है कि जब हमारी 80 टू 90 परसेंट अगर वो पाइल्स का प्रॉब्लम क्योर हो गया है तो हमें सबसे लास्ट में एक सल्फर 200 का एक डोज दे के हमको छोड़ देना चाहिए कंप्लीटली क्योर करने के लिए, ठीक है। तो बट कभी-कभी सिम्टम्स ये भी आता है कि उसमें itching, redness around the anus, itching भी हो सकती है, रेडनेस भी हो सकती है एनस के चारों तरफ, लेट्रिन के रास्ते के आसपास, तो उस कंडीशन में भी हम सल्फर 200 का एक डोज दे सकते हैं। नेक्स्ट है nux vomica 200, constipation blind haemorrhoid. Nux vomica दोस्तों एक इतनी इंपॉर्टेंट मेडिसिन है, बहुत इंपॉर्टेंट है। एक पेशेंट मेरे पास आया, बोला सर मुझे गैस्ट्रिक बहुत गैस मुझे बनती है, ऐसा ऐसा प्रॉब्लम है। कुछ मैंने सिम्टम्स में मिलाए कि आ, इसका कुछ chilli spicy fast food junk food वगैरह ये ज़्यादा लेता है, तो बाकी इसका कुछ स्लीप नींद का भी कुछ इंसोम्निया का प्रॉब्लम है और नाइट का कुछ इसका वर्क भी रहता है। तो कुछ, कुछ चीज़ों को मैंने सिम्टम्स टैली करके नक्स वोमिका मैंने 200 मैंने देना स्टार्ट किया और नाइट में ही मैंने दिया। ये भी नहीं कि सुबह देना है, कुछ मेडिसिन है जो नाइट में दी जा सकती हैं, कुछ मेडिसिन है जो मॉर्निंग में दी जा सकती हैं, वो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है। तो नक्स वोमिका जैसे ब्राइनिया के लिए हम लोग बोलते हैं ना, मेलन वाटर जैसे तरबूज है, ब्राइनिया अगर मेडिसिन लेंगे, अगर वहाँ पर ये ब्राइनिया के साथ साथ अगर हम वाटरमेलन लेंगे तो वो फिर हमारी ब्राइनिया ठीक से अच्छा काम नहीं करेगी। इसी तरीके से नक्स वोमिका 200 है, हमें नाइट में ही देनी चाहिए, 3 से 4 बूंद, वो भी सोते समय। हमने सिर्फ उसको नक्स वोमिका दिया, कोई मेडिसिन नहीं दिया, केवल नक्स वोमिका दिया 4 बूंद करके, आ, रात को सोते समय आधे कप पानी में 4 बूंद करके एक सप्ताह लिया, एक सप्ताह में ही कंप्लीटली क्योर हो गया हेमरॉइड। दोस्तों आप ये सोच नहीं सकते हैं कि एक मेडिसिन से भी ये हमारा पाइल्स का प्रॉब्लम ठीक हो सकता है, कंप्लीटली क्योर हो गया।
नेक्स्ट है aloes thirty two hundred, loose motion with the haemorrhoid. कभी कभी एलोस को हम लोग किस में देते हैं? आ, लूज मोशन के लिए देते हैं, डिसेंट्री में हम लोग देते हैं। तो उस कंडीशन में एलोस को, और इसके साथ साथ गैस्ट्राइटिस का भी प्रॉब्लम हो, एलोस देंगे उसका हेमरॉइड ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट है hepar sulph. Hepar sulph and silicea बहुत डीप एक्टिंग मेडिसिन है, कभी भी इस मेडिसिन को ज़्यादा देने की ज़रूरत नहीं है, एक या दो डोज करके ही देंगे। अगर हम ज़्यादा देंगे तो एग्रावेशन होने के चांस रहते हैं, और ख़ास तौर से स्पेशली इसको हम फिशर एंड फिस्टुला स्टेज में हम देते हैं, जब कभी इन्फेक्शन होने लगता है, अल्सरेशन होने लगता है, पस फॉर्मेशन अगर वहाँ पर होता है, सपरेशन होता है, तब जा करके हम हेपर सल्फ का दो डोज, तीन डोज या चार डोज करके देते हैं। उसके साथ साथ प्लेसिबो हम जरूर देते हैं, क्योंकि प्लेसिबो, क्योंकि जो सामने वाले पेशेंट को जब हम मेडिसिन देंगे वो तो समझेगा नहीं, वो तो सोचेगा दो डोज दिया इसका इफेक्ट क्या आएगा, तब हम उसके साथ में प्लेसिबो वगैरह दे सकते हैं जो डॉक्टर्स लोग हमारे देते हैं। ठीक है, तो साइलिशिया भी हमारी डीप एक्टिंग मेडिसिन है। जब इसमें वाटरी या थिन पस अगर डिस्चार्ज होता है उस कंडीशन में दो तीन डोज चार डोज इससे ज़्यादा नहीं देंगे, और वो भी हम सैक्लैक में ही देंगे, यानी कि शुगर ऑफ डस्ट में ही देंगे, जिससे कि वो ज़्यादा डोजेस ना ले पाए। क्योंकि एक बार की बात है कि मैं ग्रेफाइटिस थर्टी दिया था, कुछ उसका सिम्टम्स, हाँ, उसमें कुछ डिस्चार्जेस हो रहे थे स्टिकी वैक्सी टाइप के चिपचिपा, तो मैं देखा चलो ठीक है ग्रेफाइटिस थर्टी दिया, तो आ, मैंने बोला चार से पाँच दिन ले लीजिएगा, और टू हंड्रेड दिया था कि दो से तीन डोज ले लीजिएगा। देखा क्या उसने थर्टी पोटेंसी पहले पीने के बाद सब खत्म कर दिया, फिर इसके बाद में उसने टू हंड्रेड लिया और अल्टीमेटली वो प्रॉब्लम और बढ़ के आ गई। वो जल्दी ठीक होने के चक्कर में ज़्यादा डोजेस ले लिए थे। इसलिए तब से मैं याद रखता हूँ कि जितनी डोजेस हायर पोटेंसी की ज़रूरत पड़ती हैं उतनी ही देते हैं, ज़्यादा हम नहीं देते हैं। ठीक है, तो हमेशा याद रखिएगा जो डीप एक्टिंग मेडिसिन है उसके हमें ज़्यादा डोजेस नहीं देना है। नेक्स्ट है ये मायरिस्टिका सेबीफेरा। कभी कभी क्या है, हेपर सल्फ एंड साइलेशिया जब फेल्योर हो जाते हैं उस कंडीशन में ये फिशर की स्टेज में हो सकता है, फिस्टुला की स्टेज में हो सकता है, वहाँ पर इन्फेक्शन भी हो सकता है, पस फॉर्मेशन हो सकता है, पस डिस्चार्ज भी हो सकता है, तब उसमें हम मेडिसिन मायरिस्टिका सेबीफेरा 200 का दो से तीन डोज या चार डोज एज पर रिक्वायरमेंट हम उसको दे सकते हैं। हेमामलीज मदर टिंचर, अगर ब्लीडिंग पाइल्स हो, अगर ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग हो रही है, ब्लड अगर नहीं बंद हो रहा है, आप बहुत डर रहे हैं क्या होगा, तब हम हेमामलीज मदर टिंचर लेंगे और ब्लीडिंग को कंट्रोल कर देगा। आठ से दस बूंद करके एक चौथाई कप, कप पानी में दिन, सॉरी एक एक घंटे में दो से तीन बार हम दे देंगे, तुरंत उसको रिलीफ मिल जाएगा। और जैसे ही उसका ब्लीडिंग बंद हो जाएगा उस मेडिसिन को बंद कर देंगे, कंटिन्यू मेडिसिन को नहीं लेंगे। दोस्तों फिर मैं बोलूँगा, जो सिम्टम्स मिल रहा है वही मेडिसिन लेना है, सभी मेडिसिन नहीं लेना है। हेमामलिस कभी-कभी मान लेते हैं किसी पेशेंट के ऊपर में काम नहीं करती है तो एक मिलीफोलियम है मदर टिंचर, ये भी ब्लीडिंग के लिए रो-, रोकता है। कभी-कभी आ, मिली लोटस है, जैसे नोज ब्लीडिंग होती है, मिली लोटस के लिए स्पेसिफिक मेडिसिन है। एक इंटरनल कोई ब्लीडिंग अगर होती है तो ब्लूमिया ओडेरेटा है, काफ़ी बहुत अच्छा काम करती है। नेक्स्ट है फिर ये लोकल एप्लीकेशन। लोकल एप्लीकेशन में हमारी calendula mother tincture, calendula mother tincture है जिसको हम सीज बात बोलते हैं, गर्म पानी में डाल करके उसके ऊपर में बैठना होता है, ठीक है। तो सीज बात हम कैलेंडुला से देंगे। कभी-कभी कैलेंडुला भी फेलियर हो जाती है तो उस कंडीशन में ज़्यादा ये फिशर या फिस्टुला की थर्ड स्टेज में अगर वो प्रॉब्लम पहुंच जाती है तो then we should give the echinacea mother tincture for local application, ठीक है। लोकल अप्लाई भी कर सकते हैं, सीज बात भी दे सकते हैं। आई थिंक ये हमारा वीडियो आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ आया होगा। फिर भी कोई डाउट है आप कमेंट्स में लिखिएगा, और हम कौन से वीडियो हम बनाएं वो आप ज़रूर मुझे सजेशन दीजिएगा। आप लोगों का मुझे बहुत प्यार मिल रहा है, आपका सपोर्ट रहेगा तो और भी हम वीडियो डालेंगे, आपके नॉलेज के लिए डालेंगे। और अगर इसमें कुछ करेक्शन चाहिए तो कमेंट्स में आप ज़रूर लिखिएगा, हम ज़रूर आपको इसमें हम इम्प्रूवमेंट करेंगे। फिर मैं बार-बार बोलता हूँ कि मैं ब्लॉगर नहीं हूँ, लेकिन कुछ जो नॉलेज हमारा होम्योपैथी बायोकेमिक के ऊपर में, वो नॉलेज आपके बीच में मैं शेयर करता रहता हूँ। फिर भी अगर कोई कमी है तो आप ज़रूर मुझे सजेस्ट करिएगा, मैं, अ, फर्दर जो नेक्स्ट वीडियो आएंगे मैं उसमें इम्प्रूव करूँगा। और फिर मैं आपसे, आप लोगों से कहूँगा कि जो नए लोग जुड़े हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, शेयर करिएगा, लाइक करिएगा और कमेंट्स दोस्तों ज़रूर दीजिएगा। Thank you. जय हिंद, जय भारत।